Hello friends and welcome to Reckon online classes. दोस्तों, आपकी बहुत डिमांड थी कि हम आप लोगों के लिए muller breaslau principle detail में समझाएं इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर्स के लिए। उसी डिमांड को मानते हुए रेकॉन लेके आया है एक exclusive series based on Muller Breslau principle for competitive exam related to civil engineering, फिर वो चाहे ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो या इंटरव्यू हो। आफ्टर वॉचिंग this series आप muller breaslau principle में हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट रहेंगे और आपको each and everything related to Muller Breslau principle पता होगी। Before starting the basic part of this principle, मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि अगर आपने अब तक reckon civil academy का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो कर लीजिए, सो that कि आपको सारे reckon civil academy channel के नोटिफिकेशन टाइमली मिल सकें। इसके अलावा हम लोगों ने एक्सक्लूसिव ऐप डेवलप की है दोस्तों, जिसमें कि आप वीडियोस मोबाइल में भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से गूगल प्ले स्टोर के थ्रू हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। reckon civil academy एक एक्सक्लूसिव प्लेटफॉर्म है दोस्तों civil engineering स्टूडेंट्स के लिए, जहां पे आप मोबाइल में तैयारी कर सकते हैं कहीं पे भी रह के। अब आपको किसी भी मेट्रो में जाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही लाखों रुपए खर्च करने की। नॉमिनल कॉस्ट में वीडियोस लेके आप अपने मोबाइल में भी तैयारी कर सकते हैं। पिछले दो सालों में दोस्तों reckon civil academy के स्टूडेंट टॉप टेन में पोजीशन बनाने में कामयाब हुए हैं, वो चाहे gate हो, engineering services या कोई स्टेट पी एस यू। ज़्यादा जानकारी के लिए मैं फिर से बोलूँगा दोस्तों, हमारी ऐप डाउनलोड करिए या फिर हमारी वेबसाइट Visit करिए, हमारे नीचे दिए गए नंबर पे WhatsApp करके भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों muller breaslau principle के बारे में। तो ये इतना इम्पॉर्टेंट principle क्यों है, इसका पहले कनेक्शन समझिए। अगर आपको कनेक्शन समझ में आया तो आपको मेथड समझना आसान हो जाएगा। बात है दोस्तों अठारह सौ सत्तासी की, तब muller ने ये principle दिया था। अब इस एरा को समझिए, ये वो एरा था जब कार, रेल जस्ट डेवलप होने लगे थे यूरोपियन कंट्रीज में। ध्यान दीजिएगा, मैं यूरोपियन कंट्रीज की बात कर रहा हूं और muller जर्मनी से बिलोंग करते थे। कार का ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सबसे एडवांस है जर्मनी के अंदर। तो कार कहाँ चलेगी दोस्तों? रोड पे, फ्लाईओवर पे, ब्रिजेस पे। और उनको डिजाइन करना structural engineering के लिए एक चैलेंज बनता जा रहा था, क्योंकि लोड मूविंग थे। जब कार, रेलवेज आ गई तो सब कुछ बदल गया, लोड मूविंग होने लग गया। ओके, और influence line का कॉन्सेप्ट आया, वो आया था अठारह सौ सरसठ में।
अब उस समय ना तो कैलकुलेटर हुआ करते थे और ना ही आपके पीसी या लैपटॉप, तो कैलकुलेशन बहुत बड़ी एक टाइम टेकिंग एक्टिविटी बन गई थी। बहुत लेंदी कैलकुलेशन नहीं कर पा रहे थे इंजीनियर्स, क्योंकि लोड मूविंग था और हर एक लोड पोजीशन के लिए कैलकुलेशन करना was a time taking process. Here comes the Muller in the picture. Muller ने क्या किया दोस्तों, अठारह सौ सत्तासी में एक ऐसा principle दिया जिससे Moving Load की पूरी थ्योरी को उन्होंने स्टैटिक लोडिंग में बदल दिया। आपको ये कनेक्शन समझ में आना चाहिए दोस्तों कि muller का कंट्रीब्यूशन क्यों इंपॉर्टेंट है structural engineering में। उन्होंने Moving Load की पूरी थ्योरी को एक स्टैटिक लोडिंग में बदल दिया। ये बहुत बड़ा काम किया था muller ने और इसके लिए उन्होंने हेल्प ली वर्चुअल वर्क की। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है कि muller breaslau principle किस पे बेस्ड है, तो ध्यान दीजिएगा it is based on the virtual work theorem. याद रखिएगा दोस्तों, नोट्स लिख लीजिए कहीं पे कि muller breaslau principle किस पे बेस्ड है, वर्चुअल वर्क पे। और muller breaslau principle क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि muller ने मूविंग थ्योरी को पूरा बदल दिया था स्टैटिक लोडिंग में, यानी कि अब Moving Load के बारे में बात ही नहीं होनी थी, बात क्या करनी थी स्टैटिक लोडिंग की, और उसका जो आउटकम आएगा स्टैटिक लोडिंग का, ध्यान दीजिएगा जो स्टैटिक लोडिंग का आउटकम आएगा वो आपका मूविंग पे लग जाएगा। यानी कि ild बनाना, influence line diagram बनाने के लिए लोड को मूव कराने की जरूरत नहीं है आपको, आप मूव लोड को फिक्स रखिए और आप ild बना सकते हैं। Such a beautiful thing done by Muller Breslau. आप अगर एक सिविल इंजीनियर हैं तो इसकी बात को समझ सकते हैं कि कितना बड़ा काम किया muller ने कि पूरी मूविंग थ्योरी को एक स्टैटिक लोडिंग में बदल दिया। कैसे किया, क्या स्टेप्स इन्वॉल्व हैं, क्या उसमें करना था, उसके बारे में हम अब चर्चा करेंगे। तो अब तक आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि हम किस एरा की बात कर रहे हैं, अठारह सौ सत्तासी की, जबकि लैपटॉप, पीसी या कैलकुलेटर नहीं हुआ करते थे, कैलकुलेशन एक टफ टास्क होती थी। उस समय में muller ने मूविंग थ्योरी को स्टैटिक लोडिंग में बदल दिया। मैं बार बार बोल रहा हूं जिससे कि आपके दिमाग में फिक्स हो जाए और कनेक्शन बनने लगे। अब देखिए muller ने क्या कहा, अब हम उसके स्टेटमेंट पे आते हैं। What actually Muller says. So statement.
उनका ये कहना था दोस्तों कि जो भी फंक्शन हो, फंक्शन का मतलब जो भी influence line आप बनाना चाहते हो जिस किसी की भी, ज्यादातर हम किसकी influence line बनाते हैं, शियर फोर्स की, बेंडिंग मोमेंट की या रिएक्शन की। तो इसको उन्होंने फंक्शन कहा, कोई भी एक हो सकता है तो वो फंक्शन हो गया। तो जिस किसी फंक्शन की आप I L D बनाना चाहते हैं उस फंक्शन को आप स्ट्रक्चर पे इम्पोज कर दीजिए। क्या करिए, उस फंक्शन को उस स्ट्रक्चर पे लगा दीजिए। इम्पोज करने का मतलब क्या है, यहाँ पे आप उस फंक्शन को लगा दीजिए। अब उससे क्या होगा, स्ट्रक्चर डिफ्लेक्ट होगा। जब आपने वो फंक्शन इम्पोज या स्ट्रक्चर पे लगा दिया है तो वो स्ट्रक्चर डिफ्लेक्ट होगा और इससे जो डिफ्लेक्टेड शेप बनेगी वो डिफ्लेक्टेड शेप किसी स्केल पे influence line डायग्राम होगा उस फंक्शन का। I think I have make my point. फिर से एक बार बताता हूं दोस्तों क्या कहा muller ने, स्टेटमेंट समझिएगा। स्टेटमेंट ये था कि जो भी फंक्शन का आप influence line डायग्राम बनाना चाहते हैं, ज्यादातर हमारे फंक्शन होते हैं shear force, bending moment, reaction, उनको अगर आपको influence line डायग्राम बनानी है तो आप स्ट्रक्चर पे उनको इम्पोज कर दीजिए। इम्पोज करने से क्या होगा दोस्तों, वो स्ट्रक्चर डिफ्लेक्ट होगा और उसके डिफ्लेक्शन से जो डिफ्लेक्टेड शेप बनेगी वो किसी स्केल पे I L D होगी। ये उनका स्टेटमेंट था based on virtual work theorem. Proof जानने के लिए आपको वर्चुअल वर्क में जाना पड़ेगा, हम यहाँ प्रूफ की बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ स्टेटमेंट से हमारा काम चला लेंगे। तो I think statement is very clear now. फिर से एक बार बात करते हैं दोस्तों कि अठारह सौ सत्तासी कैलकुलेशन नहीं थी, muller ने मूविंग थ्योरी को स्टैटिक लोडिंग में बदल दिया और इसके लिए उन्होंने स्टेटमेंट क्या दिया कि जिस किसी फंक्शन का आपको influence line डायग्राम बनाना है उसको इम्पोज कर दीजिए उस स्ट्रक्चर पे, उससे डिफ्लेक्टेड शेप बनेगी और डिफ्लेक्टेड शेप किसी स्केल पे I L D होगी। अब इसको समझते हैं इस एग्जाम्पल से। ये एग्जाम्पल आप कर लेंगे दोस्तों तो आपको ना सिर्फ muller breaslau समझ में आएगा बल्कि muller breaslau में छुपे हुए दूसरे चैप्टर्स का भी रिवीजन हो जाएगा। कौन कौन से चैप्टर रिवाइज होंगे, method of consistent deformation revise हो जाएगा आपका, मैक्सवेल रेसिप्रोकल थ्योरम रिवाइज हो जाएगा आपका, इसके अलावा कॉन्जुगेट बीम मेथड रिवाइज हो जाएगा आपका, और हो सका तो डबल इंटीग्रेशन मेथड भी रिवाइज हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन में इतना कुछ आपका रिवीजन होगा अगर आप इस क्वेश्चन को पूरा कर लेते हैं या समझ लेते हैं। तो, तो क्वेश्चन क्या है दोस्तों, draw the influence line for movement at A. अब इस क्वेश्चन में हमको ए पॉइंट पे जब ये पॉइंट लोड यहां से मूव कर रहा है राइट टू लेफ्ट, तो यहाँ पे ए पे जो बेंडिंग मोमेंट का वेरिएशन आएगा उसका हमको influence line डायग्राम बनानी है। ये क्वेश्चन है, यानी कि ये लोडिंग क्या है, मूविंग है। अब हम muller breaslau principle लगा के इसको स्टैटिक बना देंगे और स्टैटिक को हम सॉल्व करेंगे। कैसे, चलिए देखते हैं। ये दो स्टेप मेथड है, इसमें दो स्टेप लगते हैं। मैं इसको कह देता हूं स्टेप वन और सेकंड स्टेप टू। आज हम स्टेप वन और स्टेप टू की बात करेंगे, बाकी की चीजें हम सेकंड और थर्ड वीडियो में देखेंगे। तो पहले स्टेप वन और स्टेप टू को डिटेल में समझ लेते हैं, जिससे नेक्स्ट वीडियो में आपको चीजें समझने में आसानी हो। तो अब आपको करना क्या है एज पर the statement कि इस स्ट्रक्चर पे आपको फंक्शन इंपोज करना है। हमारा यहाँ पे फंक्शन क्या है, बेंडिंग मोमेंट, जो आपको इस स्ट्रक्चर पे इंपोज करना है। लेकिन आप कर नहीं सकते यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट इंपोज, क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हुआ है। रेजिस्टेंस क्या है, फिक्स्ड एंड का। ये फिक्स्ड एंड यहाँ पे मोमेंट को आने नहीं देगा। तो आप पहला काम क्या करेंगे, रिमूव the resistance. पहला काम होगा रिमूव the resistance. तो आपका रेजिस्टेंस आपने रिमूव कर दिया, यानी कि आपने फिक्स्ड एंड सपोर्ट हटा दिया, तो बचा क्या, हिंज बच गई। तो ये आपकी हिंज हो गई दोस्तों। यहाँ पे ए पे, बी पे तो हिंज थी, वो हिंज ही रही। तो पहला स्टेप याद रखिए, muller breaslau में क्या करते हैं, रिमूव the resistance. हमने यहां से ये रेजिस्टेंस हटा दिया। अब इससे कुछ डिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। तो हम मान लेते हैं इसकी डिफ्लेक्टेड शेप कुछ ऐसी होगी, मान लेते हैं बी ए, और ये वन यूनिट का जो पॉइंट लोड है दोस्तों वो कहीं एक्स पॉइंट पे लगा हुआ है। ये एक्स पॉइंट कुछ भी हो सकता है। इसकी मैंने डिस्टेंस ले ली है बी से एक्स, ऐसे ही, ओके। आप एज्यूम कर सकते हैं इसको एक्स। अब स्टेप टू क्या है, इंपोज the function. तो हमारा फंक्शन क्या है, एम ए, क्योंकि अब रेजिस्टेंस हट गया है तो हम फंक्शन को इंपोज कर सकते हैं। अब हमें ये वन यूनिट लोड तो चाहिए नहीं, तो इस वन यूनिट लोड को नहीं रखेंगे, सिर्फ हम बीम को रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ पे हम वन यूनिट का एक मोमेंट अप्लाई कर देंगे। इससे बीम डिफ्लेक्ट होगी दोस्तों। मान लेते हैं कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्ट हुई, ऐसे ही मान लिया है कि ये कुछ इस तरीके से डिफ्लेक्ट हुई। तो अब ये जो डिफ्लेक्टेड शेप बनी है ये I L D है for M A at some scale, ये muller breaslau ने कहा। अब इसमें हम क्या करेंगे वो मैं डिटेल में आपको सेकंड वीडियो में बताऊंगा, पर यहां पे कुछ चीजें और देख लेते हैं। क्या क्या देख लेते हैं। ये जो डिफ्लेक्शन हुआ है दोस्तों, इसको मैं कहूंगा वाई एक्स एक्स। अब एक्स एक्स का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि deflection at X due to unit load at X। तो पहली चीज आती है कि डिफ्लेक्शन हुआ कहां, डिफ्लेक्शन और where is the unit load, ठीक है। तो वाई एक्स एक्स का मतलब क्या है, डिफ्लेक्शन एक्स पे हुआ, यूनिट लोड भी एक्स पे। अब यहां पे रोटेशन हुआ थीटा का, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, थीटा डिफ्लेक्शन कहाँ हुआ है, ए पे। पहला जो आता है डिफ्लेक्शन वो हुआ कहाँ, यहाँ पे डिफ्लेक्शन क्या है, रोटेशन, ओके। तो ए पे किसकी वजह से हुआ, यूनिट लोड कहाँ था, एक्स पे, तो हम इसको क्या लिखेंगे, theta A X, is it okay. So this is theta A X. अब हम इसकी बात करते हैं, तो यहां पे आप देखिए फिर से ये डिफ्लेक्शन होगा वाई। फर्स्ट चीज डिफ्लेक्शन हुआ कहां, एक्स पे। क्यों हुआ, क्योंकि यूनिट मूवमेंट या यूनिट लोड कहां लगा था, ए पे। सो इसको हम कहेंगे वाई एक्स ए, तो पहला एक्स और दूसरा ए। अब इसमें यहां थीटा देखिए, इस थीटा को हम क्या कहेंगे, थीटा ए ए। क्यों कहेंगे, क्योंकि रोटेशन हुआ कहां है, ए पे। किसकी वजह से हुआ, यूनिट रोटेशन लगाया कहां गया था, ए पे। तो दोस्तों ये आपको समझ में आया कि नहीं, पहले इसको देख लीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, स्टेप वन और स्टेप टू, क्योंकि अगले वीडियो में जब मैं आगे की बात डिस्कस करूंगा तो आपको स्टेप वन और स्टेप टू बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, तभी आप आगे की चीजों को समझ सकेंगे। तो फिर से एक बार मैं आपको पूरी चीज रिवाइज करा देता हूं एक मिनट में कि muller breaslau principle अठारह सौ सत्तासी में दिया गया था, क्योंकि उस समय नया नया डेवलपमेंट शुरू हुआ था civil engineering के Moving Load का। कैलकुलेशन आसान नहीं थी, कैलकुलेटर, लैपटॉप, पी सी थे नहीं, तो इंजीनियर्स को प्रॉब्लम हो रही थी Moving Load को हैंडल करने में। muller breaslau ने ये पूरी चीज को आसान बना दिया और ये कह के कि आपको Moving Load के बारे में सोचना ही नहीं है, आपको स्टैटिक लोडिंग की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। और उसके लिए उन्होंने क्या कहा कि जो भी फंक्शन आप ले रहे हो उसको आप किसी भी तरीके से स्ट्रक्चर पे इम्पोज कर दीजिए, उससे जो डिफ्लेक्टेड शेप बनेगी वो स्ट्रक्चर के उस फंक्शन की I L D होगी। इसके लिए दो स्टेप किए हम लोगों ने। पहला वो था कि जो हमारा फंक्शन है उसको इम्पोज करने के लिए पहले रेजिस्टेंस हटाओ, तो रेजिस्टेंस सिक्स एंड था उसको हमने हटा दिया, और सेकंड स्टेप में हमने वो वन यूनिट का मोमेंट लगा दिया जिससे डिफ्लेक्शन आया। ये आपका डिफ्लेक्शन आ गया। किसी एक पॉइंट पे मैंने ले लिया एक्स पे और वो कितना आ गया वाई एक्स ए। ये मैंने आपको यहाँ समझाया है कि इनका नॉमेनक्लेचर कैसे होता है, Y X X, Y X A, theta A X and theta A A. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन जरूर दबाइए और कुछ आपको जानना है रेकॉन के बारे में तो हमें व्हाट्सएप करिए, ऐप डाउनलोड करिए और अपनी इंजीनियरिंग को एंजॉय करिए, मस्त रहिए। Thank you very much. Keep enjoying your civil engineering and have lot of fun in your life.